Bangladesh में करंट सिचुएशन क्या है, इसके बारे में आपको थोड़ी बहुत तो जानकारी अभी तक लग चुकी होगी। सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। जो स्टूडेंट्स हैं वो सड़कों पे उतरे हुए थे और कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो भी बनाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि Bangladesh में सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब रिसेंटली क्या हुआ कि Bangladesh की जो पीएम है sheikhhasina, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया और वो बताया जा रहा है भारत की ओर आ चुके हैं, मतलब वो वहाँ से भाग चुके हैं। अब भागे क्यों हैं? क्योंकि वहाँ सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। मैं आपको आगे कुछ videos दिखाऊंगा जहाँ पे आप देख सकते हैं वहाँ की पब्लिक है पूरी वायलेंट हो चुकी है, उनके जो रेसिडेंट्स हैं वहाँ पे घुस चुकी है, वहाँ पे तोड़फोड़ कर रही है। तो इन सब का रीज़न क्या है, इसको स्टार्टिंग से थोड़ा सा हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। आपको पता होगा जब जनवरी में इलेक्शन हुआ फिर से sheikhhasina पावर में आई। जब sheikhhasina पावर में आई तब यूएसए ने बोला था कि Bangladesh में फेयर इलेक्शन नहीं हुए हैं। अब अगर कोई भी कंट्री में अगर ऐसा कमेंट यूएसए करता है तो ऑब्वियस है उस कंट्री के लिए जिसमें कमेंट किया गया है उसके अपोजिशन, अपोजिशन जो है लीडर्स वो इस पे हंगामा करेंगे। और सेम Bangladesh में भी ऐसा ही हुआ। जब यहाँ पे ऐसा हुआ तो लोग धीरे-धीरे सड़कों पे आना शुरू हो गए और बताने लगे कि ये जो है इलेक्शन सही तरीके से नहीं हुआ है, पीएम sheikhhasina को रिज़ाइन कर देना चाहिए। लेकिन उस वक्त पीएम sheikhhasina ने वैसा कुछ नहीं किया और प्रोटेस्ट भी थोड़ा बहुत दब गया। कुछ टाइम बाद क्या हुआ कि फिर से एक प्रोटेस्ट होता है वहाँ पे, और वो प्रोटेस्ट होता है रिजर्वेशन को लेके। रिजर्वेशन में क्या था कि देखिए Bangladesh में क्या है कि जो भी Bangladesh को लिबरेट किए हैं, आज़ादी के लिए लड़े हैं, उनका रिजर्वेशन था 30%। तो ये रिजर्वेशन स्टार्टिंग से चला आ रहा था, लेकिन 2018 में कुछ हुआ था जिसके चलते उसको स्टे लग गया। स्टे लग गया तो हुआ क्या कि लोग खुश थे कि चलो ठीक है स्टे लग गया, 30% जो रिजर्वेशन था उनको नहीं दिया जा रहा है। लेकिन अचानक से वहाँ की एक कोर्ट है वो ये बोलती है कि वो रिजर्वेशन फिर से आप लागू करो। अब इससे Bangladesh के लोग बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए। यहाँ पे देखेंगे sheikhhasina का इससे कोई लेना देना नहीं था, जो भी ये फैसला था ये कोर्ट का था। लेकिन यहाँ पे जब ये फैसला आया तो लोग सड़कों पे उतरे और बताया जा रहा है प्रोटेस्ट बहुत ज़्यादा जो था वो देखेंगे डेंजरस रूप ले लिया, तोड़फोड़ हुई और मैंने वीडियो बनाया था वहाँ पे मैंने आपको बताया भी था ये बात। अब पुलिस और प्रोटेस्टर्स इसमें जो है वो भिड़ंत हुई, साथ में जो गवर्नमेंट थे और एंटी गवर्नमेंट थे दोनों में यहाँ पे झड़प हुई। और बताया ये जाता है कि Bangladesh में 300 मौत हो चुकी थी। अभी कुछ टाइम पहले की ये बात है, 300 मौतें Bangladesh में हुई। बहुत ही ब्रूटल था ये।
अब सुप्रीम कोर्ट बीच में आती है, वो कोर्ट का फैसला वापस लेती है, बोलती है नहीं ऐसा कुछ नहीं करना है, आप वापस से ये जो फैसला लिए हैं रिजर्वेशन लगाने वाला वो बंद करो। तो सुप्रीम कोर्ट ने जब ये बोल दिया तो फैसला सब खत्म हो गया, सब कुछ वापस ले लिए, ले लिया गया। तो होना क्या चाहिए था कि प्रोटेस्ट शांत हो जाना चाहिए था, क्योंकि स्टूडेंट्स उसी के लिए सड़कों पे आए थे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि प्रोटेस्ट फिर भी चालू रहा। अब वो लोग यहाँ पे पीएम sheikhhasina का रिजाइनेशन मांग रहे थे। आपको बता दो, इसी बीच जब यहाँ पे पीएम हसीना चुनाव जीती थी और जब यूएसए ने ये बोला था कि वहाँ फेयर इलेक्शन नहीं हुआ है, तब sheikhhasina ने एक स्टेटमेंट दिया था कि कुछ वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, वेस्टर्न पावर हैं, उन्होंने बोला है कि जो Bangladesh में है उन्हें एक मिलिट्री बेस बनाना है, जिसको लेके उन्होंने साफ-साफ इनकार कर दिया। अब ग्लोबल मीडिया है उसको ये लगा कि यूएसए जो है वो बेस बनाना चाह रहा था Bangladesh में, और पीएम sheikhhasina ने साफ-साफ इसको मना कर दिया। अब इसको देखेंगे अगर एक्सपर्ट्स की माने तो एक फॉरेन इंटरवेंशन हो सकता है। लोग ये बोल रहे हैं कि ये जो पीएम sheikhhasina का रिजाइनेशन था ये ऑर्गेनिक बिल्कुल भी नहीं था, ज़रूर कोई ना कोई मेजर पावर है जिसने इंटरफेयर किया है Bangladesh के इंटरनल पॉलिटिक्स में। India के लिए बात करें तो India के लिए बहुत ज़्यादा ही ख़राब है ये न्यूज़, क्योंकि पीएम sheikhhasina भारत को लेके बहुत ज़्यादा प्रो स्टांस रखती थी। भारत और Bangladesh के जो रिश्ते थे वो और ज़्यादा सुधरे पीएम sheikhhasina के ही जब यहाँ पे लीडरशिप में। तो भारत के लिए ख़राब न्यूज़ है। और अगर भारत के रीजन के आसपास देखें, चाहे वो म्यांमार हो, अब Bangladesh हो, या फिर आप पाकिस्तान देख लो, पाकिस्तान में रिसेंटली क्या हुआ ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो ये सवाल उठता है कि क्या फॉरेन इंटरवेंशन था, क्योंकि आपको बता दें जब इमरान खान ने भी यूएसए के खिलाफ बोलना शुरू किया था, जब उन्होंने बोला था कि यूएसए जो है वो डायरेक्ट इंटरवेन करना चाह रहा है, उनको हटाना चाह रहा है पावर से पाकिस्तान में, तो इमरान खान के साथ क्या हुआ हमने और आपने बहुत अच्छी तरह से देखा। अब सेम Bangladesh के साथ हुआ। अब देखिए भारत के लिए चिंता का तो एक विषय ये है कि एक बहुत, बहुत ही अच्छा फ्रेंडली लीडर वो जो Bangladesh का पीएम था वो नहीं रहेंगे, लेकिन Bangladesh के जो आर्मी चीफ है उन्होंने टेक ओवर कर लिया। उन्होंने ये बोला जैसे इस पीएम sheikhhasina ने देश छोड़ा और शायद वो भारत आए हैं, अभी जब मैं ये न्यूज़ बना रहा हूँ, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो जो हिंडन एयरबेस है वहाँ पे शायद वो उतर चुकी हैं, लैंड कर चुकी हैं, और हो सकता है यहाँ से लंदन भी जाए, ऐसा न्यूज़ आ रहा है, पर यह कंफर्म नहीं है। अगर कंफर्म होता है तो इससे रिलेटेड मैं कुछ वीडियो लेके आऊँगा।
तो अब देखिए, वहाँ के जो आर्मी चीफ है Bangladesh के, उन्होंने ये बोला है कि हम जो है नया गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे और बनाएंगे। अब सवाल ये उठता है कि ये जो नया गवर्नमेंट फॉर्म करेंगे ये क्या प्रो इंडिया रहेगा या फिर प्रो चाइना रहेगा, यूएसए की कठपुतली बन के रह जाएगा? बहुत सारे सवाल उठते हैं और इंडिया को इन चैलेंजेस को अभी फेस करना पड़ेगा। और इंडिया के लिए एक और चैलेंज ये है कि बॉर्डर, बॉर्डर पे इंडिया को अपना सिक्योरिटी बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि जब मिलिट्री रूल होता है तो हो सकता है बहुत सारे वहाँ से जो पब्लिक है, वहाँ के जनता है, वो भारत आने की कोशिश करें। तो इंडिया को देखना पड़ेगा कि यहाँ पे इलीगल जो है इमिग्रेंट्स बहुत ज़्यादा ना पहुँच जाए, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी ओवर क्राउडेड हैं। अगर इतना ज़्यादा पॉपुलेशन हम लोग लेने में सक्षम रहते तो पहले ही ले चुके होते, बहुत सारे ऐसे इवेंट आया है, लेकिन हम लोग इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं। ऑलरेडी हम लोग बहुत ज़्यादा पॉपुलेटेड है, डेंसली पॉपुलेटेड है। अब नई गवर्नमेंट आती है, जो भी फॉर्म करती है, वो क्या आर्मी रूल करेगी, कठपुतली होगी या खुद इलेक्टेड होके आएगी, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन अभी हमारे पड़ोसी जो भी देश हैं वहाँ पे स्थिति सही नहीं है। देखेंगे हमारे देश में हो या फिर आप यूरोपियन कंट्रीज़ में जाओगे, बहुत सारे कंट्रीज़ अब जो है या तो सिविल वार हो या फिर वार हो, इसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं। और भारत को इस सिचुएशन से निपटना पड़ेगा, तैयार रहना पड़ेगा, क्योंकि जब हमारे बॉर्डर पे ऐसा कुछ होता है तो ऑब्वियस है हम भी इससे इफेक्ट कुछ ना कुछ तो ज़रूर होंगे। भारत ने यहाँ पे बाउंड्री पे है वैसे तो निगरानी बढ़ा दी है, सिक्योरिटी बढ़ा दी है, और हम लोग जो है लगातार अपडेटेड भी रह रहे हैं। हमारी गवर्नमेंट भी ऑब्वियस है बहुत ही ज़्यादा प्रिपेयर होगी कुछ भी वैसा इवेंट होता है तो उसको रोकने के लिए। उम्मीद करता हूँ पीएम sheikhhasina ने रिज़ाइन क्यों किया, आपको ये बहुत ही शॉर्ट में समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।